नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Acharya jagendramishra. आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की। उससे पहले बात करते हैं आज के पंचांग के बारे में। 27 अगस्त 2020 गुरुवार का दिन है। भाद्रपद शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि है और नक्षत्र है ज्येष्ठा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बज के उनतालीस मिनट से लेकर बारह बज के उनतीस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्य उदय होगा सुबह छः बजकर तेरह मिनट पे और चंद्रमा चार बजकर सैंतीस मिनट तक वृश्चिक राशि में रहेंगे। उसके बाद धनु राशि में गोचर करेंगे। आज का जो अशुभ समय होगा वह शाम को चार बज के दस मिनट से लेकर शाम को सात बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशिफल की और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि वालों, आज आप अगर करियर में, नौकरी में अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो आज के दिन बेहद बहुत अच्छी बात है। आज आपके लिए कामयाबी के दिन है। आज बिल्कुल कर सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं, चाहे नौकरी की ट्राई करते हैं या आप का रुका हुआ पद प्रमोशन भी मिलने के योग बन रहे हैं। आज सरकार की तरफ से कोई खुशखबरी या वेतन में वृद्धि के योग भी बन रहे हैं और सामाजिक क्षेत्र में आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और जिस भी क्षेत्र में आप काम कर रहे हैं तो मिथुन राशि वालों, आपके तरक्की से आपको लाभ तो होगा, साथ ही साथ आपको लोग यानी कि ज़्यादा मान सम्मान भी दे रहे हैं। अगर हम बात करें आपके बिजनेसमैन की तो मिथुन राशि वालों, आज के दिन पैसा निवेश करने के लिए सोच रहे हैं, कोई नया बिजनेस खड़ा करने के लिए सोच रहे हैं या आप नए सिरे से कहीं धन लगाना चाह रहे हैं, चाहे प्रॉपर्टी में लगाना चाहते हो, रियल इस्टेट में, या आप किसी ऐसे क्षेत्र में लगाना चाह रहे हो जिसके बारे में आपने पहले कभी प्लानिंग कर रखी थी, तो निश्चित तौर पे लगा सकते हैं। लेकिन किसी दोस्तों को साथ लेकर ना लगाएं, अपने विचारों को ही वहां पर रहने दें। आकस्मिक धन लाभ के योग बन रहे हैं। लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट में पैसा लगाते हैं तो निश्चित तौर पे साठ परसेंट मिलने के योग बन रहे हैं। अगर हम बात करें तो देखिए, धन के मामले में आज किसी को लेन देन ना करें, बल्कि आप पैसा निवेश करते हैं तो सही निर्णय और अपने जीवन साथी से पूछ कर लें। अगर बात करें मिथुन राशि वालों घर परिवार की, तो घर परिवार का साथ मिलेगा, लेकिन किसी बात को लेकर थोड़ी बहुत अनबन हो सकती है। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देना है, यहाँ पर थोड़ी बहुत दिक्कतें हो सकती है। बाहर घूमने फिरने से स्वास्थ्य पर असर पड़ सकता है। यात्रा करते हैं तो वाहन से सावधान रहें। वैसे आज के दिन वाहन वाहन यानी खरीदारी के मन विचार कर सकते हैं। वाहन खरीदने का मन विचार अपनाते हैं तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। यानी वाहन का सुख काफ़ी दिनों से जो आपको नहीं मिल पा रहा था, आज के दिन बेहद अच्छा है। तो मिथुन राशि वालों, अगर हम आपके यहाँ पर देखिए स्टूडेंट की और बात करें तो पढ़ाई पे फोकस करें, अपने कंपटीशन की जो तैयारी कर रहे हैं उसमें तैयारी करें तो आपको लाभ होगा। लव लाइफ यानी आपके लव लाइफ की बात करें तो मिथुन राशि वालों, आज के दिन लव पार्टनर को किसी जो पहले बहुत पहले जो वादा किया था, उनसे प्रॉमिस किए थे, आज उसको पूरा करते नजर आ रहे हैं। आज आपके लव पार्टनर के साथ प्रेम संबंध काफ़ी मधुर रहेंगे और जो लोग सिंगल हैं, अविवाहित हैं, उनके लिए नए रिश्ते आने के योग हैं। साथ ही साथ यहाँ पर अगर बात करें तो देखिए, आप अपने लव पार्टनर को परखने में और जांचने में थोड़ा समय ले रहे हैं। तो निश्चिंत रूप से एक दूसरे पर भरोसा बनाए रखें, एक दूसरे से मनमुटाव ना करें। यानी हम आपके बात करें जीवन साथी की, वैवाहिक जीवन की, तो देखिए वैवाहिक जीवन में संबंध अच्छे हैं, एक दूसरे के साथ बातें कर रहे हैं, मीठी मीठी बातें हो रही हैं और बहुत सारी चीज़ें एक दूसरे का सहयोग कर रहे हैं, हाथ बटा रहे हैं काम में, लेकिन फिर भी बच्चों को लेकर कोई वाद विवाद स्थिति बन जाती है। छोटी छोटी बातों को लेकर, बच्चों को लेकर आपस में लड़ने झगड़ने लगते हो, ये अच्छी बात नहीं है। एक दूसरे का सपोर्ट करें और बच्चों को समझाएं कि वो इधर उधर की बातों पे शैतानी ना करें, दोस्तों के साथ घूमे फिरे ना, जिसकी वजह से उन्हें पढ़ाई करते हैं तो पढ़ाई पे मन लगवाइए और उन्हें बिठा कर पढ़ाइए और घूमने फिरने ना जाने दें। वैसे आपका वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा, कोई खास दिक्कत नहीं रहेगी। छोटी मोटी घटनाओं को आप ज़्यादा तवज्जो ना दें। वैसे आपके लिए बड़ी खुशखबरी है कि आपके आज जो यानी कि जिनके पास संतान नहीं है उनको संतान सुख का यहाँ पर योग बन रहा है, ये आपके लिए बड़ी खुशखबरी है। तो आज वाहन खरीदने का एक बड़ा खुशखबरी आपके लिए है और संतान सुख का है, करियर में ज़बरदस्त लाभ देखने को मिल रहा है। तो मिथुन राशि वालों, कई क्षेत्र में आपको बड़ी खुशखबरी मिल रही है। तो कुल मिला के आज का दिन अच्छा है, जो कुछ अच्छा नहीं है उसे बेहतर करने की कोशिश करिए। वैसे आकस्मिक धन लाभ के योग भी बन रहे हैं। तो आज आपका शुभ रंग रहेगा मिथुन राशि वालों पीला और आपका भाग्य साथ निभा रहा है 87%। तो दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसे शेयर करिए। जय शनिदेव।